हेलो एवरीवन, नमस्ते। मेरा नाम PoonamMalik है और आप देख रहे हैं HR13 in Germany. Welcome back. तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हम आ पहुँचे हैं काइजरस्लॉटन वेस्ट स्टेशन पे और वीडियो का टाइटल तो आपने देख ही लिया है। आज हम काइजरस्लॉटन सिटी को एक्सप्लोर करने वाले हैं और ये हमारे बैकग्राउंड का नज़ारा। ये let's go. तो ज्योग्राफी की अगर बात की जाए, काइजरस्लॉटन जो है वो एक टाउन है साउथ वेस्ट Germany में और स्टेट का नाम है राइनलैंड प्लेटिनेट। तो काइजरस्लॉटन जो टाउन है वो प्लेटिनेट फॉरेस्ट के एकदम एज पे है और अगर मेन सिटी से डिस्टेंस की बात की जाए तो फ्रैंकफर्ट से 117 किलोमीटर दूर है, जो कि पड़ेगा लगभग 1.5 घंटा। और इंटरेस्टिंग चीज़, पेरिस यहाँ से सिर्फ 3 घंटे की दूरी पे है, 460 किलोमीटर के आसपास, और लग्जमबर्ग 2 घंटे की दूरी पे है, लगभग होगा 160 किलोमीटर के आसपास। तो यूरोप की ये एक सबसे अच्छी खासियत है कि आप एक देश से दूसरे देश में कुछ घंटों में पहुंच सकते हो। तो अभी हम आ पहुंचे हैं साइकिल स्टैंड। तो ये जो टाउन है वो लगभग 140 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। तो पैदल तो हम कवर कर नहीं सकते, तो हमें चाहिए कि साइकिल। चलिए साइकिल से चलते हैं। तो हम आ पहुँचे हैं साइकिल के पास। अब स्कैन करते हैं और अनलॉक करते हैं। साइकिल रेडी है ले जाने के लिए, चलो निकालते हैं। ओके, तो चलिए निकलते हैं अब। तो चलते चलते आपको बता दूं कि काइजरस्लॉटन में दो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं। एक तो RPTU Rhineland Palatinate technical university, जिसमें मैं पढ़ती हूँ, और दूसरी है होखशुले अप्लाइड साइंसेस की यूनिवर्सिटी। वो मैं आपको अभी रास्ते में दिखाती हूँ। ज़्यादा बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं है वो वाली, छोटी सी है एकदम, 4-5 बिल्डिंग होंगी शायद मुश्किल से। Let me show you that. बस ऑलमोस्ट पहुँच ही गए हैं वहाँ पे। तो ये पहुँच गए हैं हम होखशुले यूनिवर्सिटी के कैंपस में। इतनी छोटी यूनिवर्सिटी है कि 2 मिनट की वॉक में ख़त्म हो जाती है। <laughs> ये है यूनिवर्सिटी का कैंपस विद क्लोजर लुक। तो यूनिवर्सिटी ली है हमने देख, और RPTU तो आपने देख ही ली है, दोनों यूनिवर्सिटीज़ आपने टूर कर ली हैं। अब सीधा चलते हैं सिटी हॉल की तरफ, जहाँ पे सिटी रजिस्ट्रेशंस होते हैं। I believe वो वाली जो बिल्डिंग है वो इस शहर की सबसे बड़ी बिल्डिंग है। यूजुअली हर सिटी में एक सिटी हॉल होता ही है जहाँ पर रजिस्ट्रेशंस वगैरह होते हैं, काफ़ी सारे ऑफिशियल काम होते हैं वहाँ पे। तो चलिए वहीं चलते हैं अब। शामें मलंग सी रातें सुरंग सी, बागी उड़ान पे ही ना जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए। बहुत ही बेकार गाना गाया है मैंने, <laughs> म्यूट करना पड़ेगा इसको। मौसम बहुत ही सुहावना हो रखा है, एकदम घूमने लायक, और हम पहुंच ही गए। ओ भाई, सिंस हमें रोड क्रॉस करना है तो हमें ये बटन दबाना पड़ेगा और ग्रीन लाइट होने का इंतज़ार करना पड़ेगा। तो ये जो मेरे पीछे आप बिल्डिंग देख रहे हैं, यहाँ पे सारे सिटी रजिस्ट्रेशंस होते हैं। अब सिटी रजिस्ट्रेशन है क्या? जब भी आप किसी नई सिटी में मूव करते हो तो आपको अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ता है सिटी रजिस्ट्रेशन के थ्रू, और वो होता है सिटी हॉल में, यहाँ पे। और ये वाला जो है वो यहाँ का थिएटर है।
And this is the I love KL जो कि हर सिटी में होता है। चलो यहाँ पे एक पिक्चर क्लिक करते हैं, फिर निकलते हैं। तो अब हमने सिटी हॉल देख लिया है और इसके बाद हम चलेंगे चर्च, लेकिन उससे पहले हम ज़रा एक बार रेवे घूम के आते हैं। मुझे एक बॉटल है जो रिटर्न करनी है और उसके मुझे पैसे मिलेंगे क्योंकि मैंने <laughs> ऑलरेडी पे किए थे उसके पैसे। एक्चुअली यहाँ पे क्या होता है कि आप अगर कोई प्लास्टिक की बॉटल वगैरह ख़रीदते हो, जैसे पानी हो गया, तो उसको यूज़ करने के बाद जब आप उसको रिटर्न करते हो तो आपको पैसे वापस मिल जाते हैं। It's a really good thing कि आप रिसाइकलिंग को प्रमोट कर रहे हो, पर हमारे लिए थोड़ी सी मेहनत हो जाती है, हमें फिर दुकान पे जाना पड़ता है उसको रिटर्न करने के लिए, उसका रिफ़ंड लेने के लिए। तो चलिए चलते हैं, थोड़ी सी स्नैकिंग भी कर लेंगे, भूख बहुत लगी हुई है। रेवे एक्चुअल में एक जनरल स्टोर है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं खाने पीने की, ब्रेड वगैरह एंड ऑल। चलिए ब्रेड देखते हैं, बताओ इसमें से क्या खाया जाए। चीज़ें हैं तो काफ़ी सस्ती सस्ती सी, कुछ मीठा ही खाना है, ये वाला खाएं, इंस्टाग्राम पे मैंने इसकी वीडियो डाली थी। या फिर डोनट्स, क्या खाया जाए, कुछ सस्ता सा देखते हैं। सोच रही हूँ यही वाला ले लूँ, ये वाले थैले में भर लेते हैं इसको। इनकी मशीन काम नहीं कर रही है तो चेकआउट पे ही बॉटल देनी पड़ेगी। चलो तो बॉटल कर दी है हमने रिटर्न, उसके 25 सेंट्स मिल गए वापस बिल में ही। और मैंने एक और बॉटल ख़रीद ली और अभी हम चल रहे हैं चर्च की तरफ। यूरोप में साइकिलिंग एक्सपीरियंस जो होता है वो अलग ही होता है। You should also try this, it's amazing. You get to know the city really well, you get to know the lanes. शायद सामने कोई फेस्टिवल चल रहा है, आवाज़ आ रही है।
ऐसे एनवायरनमेंट में बैठ के पिज़्ज़ा खाने का मज़ा अलग ही है। चलो ज़्यादा देर नहीं रुकते हैं, निकलते हैं। ओ भाई सही में बहुत भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़ है। ये देखो। Doesn't even matter too far. ये लो जी पहुंच गए हैं हम चर्च के पास। ये वाली एक चर्च है जो यहाँ पे काफ़ी फेमस है और पीछे मेरे मार्केट एरिया है। आज पता नहीं क्यों इतने सारे लोग मार्केट में उतरे हुए हैं। अभी समर्स चल रही हैं शायद इस वजह से। I think यहाँ पे एक और चर्च है, मुझे नाम याद नहीं है, शायद मारिया करके चर्च का नाम है। Let's see, वहाँ पर भी घूम के आते हैं। ये देखो यहाँ से व्यू। यहाँ हर जगह कुछ ना कुछ फेस्टिवल चल रहा है। अभी आंटी मैं ठोक देती मैं, इतनी स्वीट थी आंटी, स्माइल कर रही थी। ओह वाह वाह वाह, 2-2 यूरो में सही मिल रही हैं चीज़ें। ये यहाँ की मार्केट है, लोकल मार्केट बोल सकते हैं इसको। ये हर रोज़ नहीं लगती है, ओकेजनली लगती है। ये देखो जैसे आलू वालू मिल रहे हैं, ओ लोग भर भर के ले जा रहे हैं, शायद सस्ते मिल रहे हैं। Okay that's it. अभी ज़्यादा नहीं रुकते हैं इधर, अपना एग्जिट मारते हैं। अब बाइक को पार्क कर देते हैं because 30 minute से ज़्यादा हुई तो पैसा कट जाएगा। चलो।
तो फाइनली हमने एक स्टैंड के लिए बस ली थी, जल्दी जल्दी पकड़ी है बस भाग भाग के, और अभी हम पैदल चल रहे हैं। 5 मिनट की वॉक है I believe. तो चलो ये वाली चर्च आज मैं आप लोगों के साथ एक्सप्लोर करूँगी, मैंने भी कभी नहीं देखी है, देखते हैं चलो। शायद वो सामने वाली है, ओह हाँ वो देखो वही वाली है चर्च। अभी इस चर्च के बाद क्या बचता है, Japanese Garden, वो आपने देखा ही हुआ है, अगर नहीं देखा है तो जाके देखो, ये वाली वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, फटाफट जाके देखो। तब तक हम चर्च देख के आते हैं, वापस आना फिर, ठीक है। अगर ओपनिंग टाइमिंग्स हुई तो अंदर चलेंगे, देखते हैं अंदर से कैसी है। अभी तो बाहर से ही देख पा रहे हैं हम, let's see. ओ भाई गेट खुला हुआ है, अंदर चल सकते हैं हम। बाहर का आते हुए दिखा दूंगी मैं आपको। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है अंदर कंस्ट्रक्शन चल रही है और हमें अलाउड नहीं है। हाँ ओ भाई हाँ, यहाँ तो कंस्ट्रक्शन चल रही है, कंस्ट्रक्शन चल रही है, शायद हमें अलाउड नहीं होगा अंदर। चलो वापस चलते हैं, इसे बाहर से ही देख लेंगे, इसकी खूबसूरती बाहर से ही है, <laughs> अंदर इतनी खूबसूरत नहीं थी ये। वैसे ये वाली चर्च में और उस वाली चर्च में कोई फ़र्क नज़र आया नहीं मुझे, लगभग सेम ही सी है। आपको क्या लगता है? और हमारे पीछे यूरोप की सड़कें। ये लो, किसी ने फिर से अपने घर का सामान बाहर निकाल दिया, ले जाने को कोई भी ले जा सकता है। अभी एक भैया गाड़ी से उतरे, मैं उनकी गाड़ी पे पीछे जो लिखा हुआ था वो पढ़ रही थी, मैं कहा चौधरी लिखा हुआ है क्या है। फिर मैं और थोड़ा पास आई, मैंने देखा, मैं कहा हाँ सच में चौधरी लिखा हुआ है। और वो बंदा जब गाड़ी से उतरा तो हिंदी में बात करा, मैं कहा हाँ इंडिया से है। <laughs> तो ये था Germany का छोटा सा town Kaiserslautern. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए वीडियो पे कि आपको कैसी लगी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं Germany की इन्हीं गलियों में घूमते फिरते। चलिए तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अगली वीडियो में मिलते हैं। <laughs> गॉड। तो ये था Germany का छोटा सा town.